नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि भाई रीजनिंग का जो हमारा सादृश्यता यानी कि एनोलॉजी चैप्टर चल रहा है, तो ये एनोलॉजी का भाई अगर हम बात करें तो एनोलॉजी का पार्ट टू है, ठीक है, यानी कि क्लास टू है। अगर आप लोगों ने पहली क्लास नहीं देखी तो देख लो, ये क्लास टू है, इसके बाद क्लास थ्री आएगी यानी कि पार्ट थ्री आएगा, उसके बाद ये चैप्टर हमारा समाप्त हो जाएगा, ठीक है। मैं मिक्स क्वेश्चन करा रहा हूँ, मैंने पहले ही पार्ट में आपको बताया था कि भाई इसमें तीन टाइप के क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि लेटर एनालॉजी, दूसरे नंबर पे आप लोगों को नंबर एनालॉजी और तीसरे नंबर में वर्ड एनालॉजी, ठीक है। इन तीनों टाइप को लेकर फिर से चल रहे हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, आज का क्वेश्चन 21 नंबर कह रहा है कि उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे शब्द से वही संबंध है जो दूसरे शब्द का पहले शब्द से है, ठीक है। जैसे कि संबंध देखिए यहाँ दिखाया है कि उत्तर प्रदेश का संबंध जो है भाई लखनऊ से दिया गया है, उसी प्रकार यहाँ आपको हमें भाई संबंध बताना है कि मध्य प्रदेश का जो संबंध है वो किससे होगा। आपको ऑप्शन दिया गया है ग्वालियर, भोपाल, इंदौर और जबलपुर। सबसे पहले समझना होगा कि उत्तर प्रदेश किस प्रकार संबंधित है लखनऊ से, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई उत्तर प्रदेश की जो यानी कि राजधानी है वो लखनऊ है, ठीक है। उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ है? लखनऊ है। तो मध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ है? तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ हो जाएगी दोस्तों? भोपाल हो जाएगी। इस प्रकार से जैसे कि उत्तर प्रदेश की राजधानी हो गई तो भाई मध्य प्रदेश की भी तो हमें राजधानी पता करना है, तो भाई यहाँ ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। हमारी क्लास कैसे लगती है, बिल्कुल फ्री में चला रहे हैं, आप लोग कमेंट ज़रूर किया करिए कि सर बहुत अच्छी लगी या फिर और थोड़ा सा कैसे पढ़ाएं आप लोग बता सकते हो, ठीक है, फास्ट पढ़ाएं या फिर स्लो। तो देखिए दोस्तों अगला नंबर कह रहा है कि क्वेश्चन तो वही सब रहेंगे लेकिन समझना पड़ेगा। यहाँ देखिए नंबर एनालॉजी का क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ कहा है कि फोर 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 वन संबंधित है तेरह से, और भाई यानी कि इकतीस छत्तीस कैसे संबंधित होगा, ठीक है। तो भाई यहाँ देखिए चौवालीस सौ इकतालीस यानी चौवालीस सौ इकतालीस को क्या करें कि तेरह आ जाए। जिन्होंने पार्ट वन देखा उन्होंने समझ गए होंगे। तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ करना कुछ नहीं होता है, आप लोगों को चौवालीस और इकतालीस को जोड़ना होगा, यानी कि चौवालीस और इकतालीस को जोड़ना होगा या फिर घटाना होगा या फिर गुणा करें कि हमारा तेरह आ जाए। तो पहले जोड़ते हैं भाई, देखिए चौवालीस इकतालीस को हम जोड़ लेते हैं, फोर धन फोर धन फोर धन वन। अब इनको जोड़िए, चार दुना के आठ, आठ दुना के सोलह, सोलह एक सत्रह, नहीं हो रहा ना भाई।
यानी चार चार आठ और आठ चार भाई बारह हो रहा तो रहा है यार। देखिए चार दूना के आठ से इतनी बार हमने गुणा कर दिया, सॉरी, ठीक है, जोड़ना था, जोड़ने पर आ जाए, गुणा करने पर नहीं आएगा। देखिए चार धन चार धन चार धन एक, जोड़िए भाई, चार चार मिलकर आठ, आठ चार मिलकर बारह, बारह एक तेरह, यानी कि अगर हम इन इनको सबको जोड़ दें तो हमारा तेरह आ जाएगा, ठीक है। तीन को भी जोड़ लीजिए, तीन और एक चार और चार तीन कितना हो जाएगा सात, सात चार दोस्तों कितना हो जाएगा सात छः, सात छः हमारा तेरह हो जाएगा। कितना दोस्तों तेरह आ जाएगा। तो इसमें ऑप्शन में नहीं दिया तो यहाँ मैं ऑप्शन दे देता हूँ, ऑप्शन नंबर सी ले लीजिए भाई, जैसे दिया रहेगा मान लीजिए पंद्रह, ऑप्शन डी दे गए तेरह, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा। जोड़ लीजिए भाई, देखिए चार चार आ, भाई चार चार मिलकर आठ, आठ चार बारह, बारह एक तेरह, ये तेरह आ रहा भाई, जोड़ने पर आ रहा तो इसे भी तो जोड़ेंगे, तीन एक हमारा चार, चार तीन सात, सात छः तेरह, ठीक है, सात छः कितना हो जाएगा दोस्तों तेरह। तो ऑप्शन नंबर डी में है तेरह। यहाँ भाई हमारे कंप्यूटर महोदय ने यहाँ लिखना भूल गए तो ये तेरह हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है भाई। देखिए बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर आप कैसे बता रहे हो भाई। देखिए इस सवाल को इसी प्रकार करना है, जोड़ घटाकर। मैं आपको बता देता हूं कि इन सवालों को भाई जोड़ घटाकर ही करना है, गुणा करिए जिस प्रकार बन जाए, दिमाग लगाना है फटाक से, ठीक है। मैं आपको समझा रहा हूँ वरना भाई सेकेंडों का काम है, ठीक है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि नाई संबंधित है बाल से, तो दर्जी किससे संबंधित होगा, शर्ट से या काटना या सिलना या कपड़ा से। तो भाई नाई क्या काटता है, नाई बाल काटता है, ठीक है। नाई क्या काटता है भाई, जो आपके यहाँ नाई होता है, जब आप लोग बाल कटवाने जाते हो तो नाई से ही तो कटवाते हो। और जब भाई आप कपड़ा लेकर जाओगे तो दर्जी के पास जाओगे ना, जैसे हम बाल लेकर जाते हैं अपना कटवाने तो नाई के पास जाते हैं, उसी प्रकार जब कपड़ा लेकर जाते हैं सिलवाने या फिर कटवाने तो किसके पास जाएंगे, दर्जी के पास। क्या लेकर जाएंगे, कपड़ा लेकर जाएंगे भाई, क्या कपड़ा लेकर जाएंगे। इस प्रकार समझना है, ठीक है। फिर से एक बार समझ लो। देखिए अगर हम अपना बाल लेकर जाते हैं, कटवाने लायक बाल होता है, तो हम किसके पास जाते हैं, नाई के पास। अब भाई जब हमें कपड़ा अपना लेकर जाएंगे तो किसके पास जाएंगे, दर्जी के पास। क्या लेकर जाएंगे, कपड़ा लेकर जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन हमारा दोस्तों, देख लीजिए बहुत शानदार क्वेश्चन ये भी है। इसमें कहा है कि कमीज संबंधित है पतलून से, यानी कि कमीज के साथ भाई पतलून पहना जाता है कि नहीं पहना जाता। अगर कमीज पहनोगे पतलून नहीं पहनोगे तो जमेगा कैसे। उसी प्रकार जब मेज रख दोगे यानी टेबल रख दोगे, वहां पर अगर क्या नहीं रखोगे तो नहीं जमेगा, कुर्सी नहीं रखोगे तो कहाँ से जमेगा। देखिए जब कमीज पहनेंगे पतलून नहीं पहनेंगे तो भाई कटा कटा लगेगा ना। तो उसी प्रकार अगर हम मेज़ रख दें, उस मेज़ या टेबल के पास भाई एक कुर्सी ना हो, चेयर ना हो, तो उसका मज़ा ही क्या। तो क्या रखा जाएगा, कुर्सी रखा जाएगा।
क्या आप लोग मेज के पास अलमारी रखते हो, फर, फर्नीचर रखते हो या फिर पलंग रखते हो? ना भाई ना, ये सब गलत हो जाएगा। आप लोग क्या रखोगे? कुर्सी यानी कि चेयर रखोगे, ठीक है। सटीक उत्तर देने की कोशिश करा करो, मिलता जुलता रहेगा लेकिन आपको समझने की कोशिश करना पड़ेगा भाई, ठीक है। चलिए देखिए, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर एक आध क्वेश्चन छोड़ दिया करिए, उससे हम कर लेंगे। चलिए अभी छोड़ देंगे। देखिए यहाँ संबंधित है जहाज बेड़े से, यानी कि भाई जहाज को बेड़ा बनाकर रखते हैं ना, बेड़े के बेड़े के अंदर, ठीक है। उसी प्रकार मछली किस प्रकार संबंधित है? मछली भी भाई स्कूल से संबंधित है। किससे? स्कूल से संबंधित है, ठीक है, समझ लेना। चलिए, गुच्छा से थोड़ी संबंधित, कंघी से थोड़ी संबंधित, चोरी से थोड़ी संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? स्कूल से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये रहा आप लोगों के सामने और मैं इसे आप लोगों को होमवर्क देता हूँ। इस प्रकार के मैं देखिए तमाम क्वेश्चन अभी करा चुका हूँ, आप लोग ये क्वेश्चन होमवर्क में ले लीजिए, करिए अब, ठीक है। देखिए जिस प्रकार से आप लोगों को यहाँ समझ में आया होगा कि आर जे से किस प्रकार संबंधित है, तो मैं आपको बता देता हूँ माइनस आठ करने पर, तो इसी प्रकार इसको भी माइनस आठ कर दीजिए, ठीक है। या फिर जोड़ने पर या घटाने पर आप लोग कर लेना, मैंने थोड़ा सा हिंट दिया, आप लोग कर लेना, ठीक है। मैंने थोड़ा सा हिंट दिया, आप लोग कर सकते हो। चलिए इसे होमवर्क में कमेंट करना, जिन बच्चों का हो जाए भाई कमेंट करना। चलिए यहाँ देखिए, ये अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा कि प्रश्न चिन्ह को उस विकल्प के साथ बदलें जो पहले जोड़ी में तर्क लागू का पालन करता है। भाई इसे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। जैसे कि देखिए नेट का काम क्या है? फिश पकड़ना, यानी कि नेट मतलब क्या होता है दोस्तों? जाल होती है, ठीक है। आपको मीनिंग आनी चाहिए भाई कि देखिए मैं यहाँ बता देता हूँ कि आप लोगों को अगर मीनिंग नहीं आएगी तो आप लोग नहीं कर पाओगे। जैसे कि भाई यहाँ दिया नेट, तो नेट का मतलब क्या होता है दोस्तों? नेट का मतलब जाल होता है। जाल से क्या करते हैं? फिश यानी कि मछली पकड़ते हैं। इसी प्रकार एंटीना का मतलब क्या है, यानी एंटीना किससे संबंधित होगा? सिग्नल से या वायर से या मोबाइल से या अम्ब्रेला से, तो किससे संबंधित होगा भाई? तो अगर एंटीना जब पकड़ाएंगे, यानी कि एंटीना किसमें पकड़ेगा, अगर सिग्नल रहेगा तभी तो एंटीना पकड़ेगा ना, तो यही राइट होगा भाई। यहाँ सब कुछ गलत हो जाएगा, सिग्नल वाला राइट हो जाएगा। एंटीना किस लिए लगाते हैं? सिग्नल पकड़ाने के लिए ना। जैसे कि नेट, नेट किससे, नेट की यानी कि जाल क्यों भाई बिछाते हैं? फिश यानी कि मछली पकड़ने के लिए। एंटीना क्यों लगाया जाता है भाई? सिग्नल पकड़ाने के लिए, ठीक है। इस प्रकार से भाई समझना है। अगर जो बच्चे दिमाग का प्रयोग नहीं करेंगे ना, तो रीजनिंग का मतलब ही क्या होता है भाई कि पेन उन उठाओ या ना उठाओ भाई, दिमाग का प्रयोग करो, ठीक है। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन भी बहुत शानदार है। जैसे कि देखिए सैनिक किससे संबंधित होता है भाई? युद्ध टैंक से, ठीक है। यानी कि अगर हम सैनिक की बात करें तो वह युद्ध टैंक से संबंधित, युद्ध से हमेशा संबंधित रहेगा। सैनिक का मतलब, सैनिक का नाम सुनते ही युद्ध का नाम आ जाता है कि भाई सैनिक है, युद्ध में जाएगा, युद्ध करेगा, ठीक है। उसी प्रकार भाई जब किसान का नाम आता है तो क्या करता है भाई, वो क्या करता है, खेती करता है ना। जैसे कि देखिए पानी, भूमि, फसल, ट्रैक्टर, यानी कि युद्ध टैंक है तो भाई किसान क्या करेगा, यानी कि ट्रैक्टर ले आएगा तभी तो खेती करेगा ना भाई, ट्रैक्टर नहीं रहेगा जुताई कैसे करेगा, ठीक है। तो ट्रैक्टर इसमें संबंधित हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी बहुत शानदार क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने दोस्तों। कह रहा है कि देखिए सांड का संबंध किससे है? हमला करने से, यानी कि यहाँ संबंध दिखा रहा है कि सांड क्या कर सकता है, सांड भाई हमला करता है, ठीक है। उसी प्रकार तितली किस प्रकार संबंधित, तितली क्या तैरती है, तितली फड़फड़ाती है, तितली भटकना करती है, भटकती है, या फिर सरकती है। यहाँ देखिए भाई तैरना, अगर मछली होती तो मछली भाई तैरती है। अगर देखिए भटकना, भटकती थोड़ी है तितली, सरकना, अगर जैसे सांप वगैरह होता तो सरकता है, लेकिन तितली क्या करती है दोस्तों, फड़फड़ाती है। तितली इस प्रकार पंखों को अपने फैलाकर फड़फड़ाती है, ठीक है। तो भाई यहाँ क्या हो जाएगा, फड़फड़ाना, और बाकी सब क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है, फड़फड़ाना, ठीक है। चलिए तितली क्या करती है, फड़फड़ाती है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, आप लोग देखिए अगला क्वेश्चन भी बहुत शानदार क्वेश्चन है। देखिए कानून क्या है दोस्तों, ला, तो कानून का मतलब होता है आदेश देना, ठीक है। कानून जो होता है भाई वो हमेशा आदेश देता है, ठीक है, और उसका पालन किया जाता है। उसी प्रकार देखिए अपराध, अपराध जो है भाई वो क्या दिलाता है, सजा दिलाता है। क्या युद्ध कराता है? ना भाई, <clears throat> अपराध युद्ध नहीं कराता। अपराध क्या शांति करवा देता है? ना। अपराध क्या, अप, अपराध है तो भाई अपराधी तो ही रहेगा वो, लेकिन अपराध है तो उसको अपराधी को अपराध जो है सजा दिलाता है। जैसे कि कानून आदेश देता है, उसी प्रकार अपराध सजा देता है, ठीक है, अपराध जो है सजा दिलाता है। चलिए ये डाउट क्लियर हो जाना चाहिए भाई, इसमें पेन रखने की कोई बात ही नहीं, लेकिन आपको हम समझा रहे हैं, पेन उठाने की कोई बात नहीं, तुरंत देखो तुरंत आंसर, ठीक है। जैसे कि देखिए ये वाला क्वेश्चन इकतालीस नंबर कह रहा है कि बॉक्सिंग, बॉक्सिंग किस में होती है दोस्तों, रिंग में होती है। एक रिंग बना होता है गोल से, यहाँ दो बॉक्सर होते हैं और भाई इन दोनों के बीच क्या होती है, बॉक्सिंग होती है, ठीक है, बॉक्सिंग होती है। अब भाई इसी प्रकार अगर जो क्रिकेट है तो ये क्रिकेट की पिच है, किसमें भाई क्रिकेट होगा, ये भाई बैट बल्ला मारेंगे किसमें, यहाँ एक खड़ा रहेगा तो ये किसमें होगा, पिच में होगा। क्रिकेट कहाँ होगा भाई, देखिए मैंने उत्तर बताया ही नहीं था, मुंह से निकल गया, ठीक है, मुंह से निकल गया, समझिए।
ये बॉक्सिंग है तो बॉक्सिंग कहाँ होगी भाई, रिंग में होगी, तो हमें पता चल गया। इसी प्रकार क्रिकेट है तो क्रिकेट कहाँ होगी भाई, पिच में होगी, पिच में होगी, ठीक है, पिच में। तो ऑप्शन नंबर बी लगा लीजिए, बिना कुछ सोचे समझे बिना कुछ बताए आप लोग ऑप्शन बी राइट कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा दोस्तों अगला क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि <clears throat> देखिए यहाँ भाई उनचास सौ छप्पन संबंधित है चौबीस से, किस प्रकार, तो भाई जिस प्रकार ये संबंधित है चौबीस से, उसी प्रकार ग्यारह सौ उनचास कैसे संबंधित होगा, ठीक है, कौन सी संख्या से, पंद्रह से या चौदह से या अठारह से या बीस से, ठीक है। तो भाई समझते हैं कैसे ये संबंधित है। तो सबसे पहले मैंने इस प्रकार के सवालों को बताया कि पहले जोड़ लेते हैं या फिर घटा लेते हैं या फिर गुणा भाग कुछ भी कर लेते हैं जैसे बने। सबसे पहले हम जोड़ते हैं चार नौ और भाई पाँच, उसके बाद छः जोड़िए भाई। देखिए नौ चार नौ तेरह, तेरह पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों, देखिए तेरह पाँच तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह छः दोस्तों चौबीस, कितना आ जाएगा चौबीस। ये जोड़ने पर आ रहा है चौबीस, जी हाँ बिल्कुल जोड़ने पर सही आ रहा है तो इसे भी जोड़ लेते हैं। देखिए चौबीस आ रहा है। इसी प्रकार नौ एक मिलकर दस और दस चार मिलकर चौदह, चौदह एक मिलकर पंद्रह, ऑप्शन नंबर ए में दे रहा पंद्रह राइट हो जाएगा, ठीक है। जितना आसान तरीके से जोड़ सको, पहले चाहे जौन सी संख्या जोड़ दो यार जिसमें आपको आसानी लग रही, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों देखिए आज हमने पार्ट टू देखा, पार्ट टू, ठीक है। इसके बाद पार्ट थ्री आएगा और हमारा चैप्टर समाप्त हो जाएगा। लगभग लगभग हमने पूरे क्वेश्चन करा दिए हैं, जो क्वेश्चन और प्रैक्टिस के लिए बचे हुए हैं उन्हें हम पार्ट थ्री में ले आएंगे, कम से कम पंद्रह क्वेश्चन ले आएंगे और पूरा का पूरा आपका ये चैप्टर यानी कि सादृश्यता एनालॉजी समाप्त हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए धन्यवाद।